यूटूब पे गंदी चीजे सर्च करते हैं तो बहुत सारी गंदी चीजे सर्च करने के बाल जो कि यूटूब करता क्या कि आपको वहीं सारी चीजे दिखाने लगता है 18 प्लस वाले वीडियो और दोस्तों अगर आपके घर में छोटा बच्चा या पिन आपका भाई अगर यूटूब चलाता है तो अगर आप एक बार गलती से भी गंदी चीजे अगर सर्च कर लेते हैं तो उसको भी वहीं चीज दिखाता है तो इससे क्या होगा कि आपके बच्चे पर दुस्प्रभा पड़े गया तो दोस्तों आप चाहना चाहते हैं कि यूटूब की ये तीन सेटिंग जिसको आप जो की यूज करके एक गंदी चीजे जो की आप बंद कर सकते हैं तो दोस्तों यदि आप जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को सुरू से आन तक देखते रहाना क्योंकि आज यूटूब की तीन सेटिंग के बारे बताऊंगा जो आप यूटूब चला यहां पर बटन लाल करें से लिखा होगा इसको क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और यहां पर बगल में आई बे नन्हा सा मुन्णा सा छोटा सा घंटी होगा इसको जरू दबाएं इसको दबाने से क्या होगा कि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँग उसको यहां पर comment करना है, यहां पर आपको important comment क्या करना है आपको, यहां पर मैं बता दूँ, आपको comment करना है, nice trick, करके आप ब्रेदर नहीं, I love this video, love the video, कुछ भी आप यहां पर लिक कर आप कर दे रहा, उसके बाद दोस्तों, इस application को download करने के लिए, यहां पर जो title लिखा हूँ, आ आपको यहां पर नीचे मिल जाएगा, I have link, आपको इस पर clicker करके application को download करना है, चले दोस्तों, आप video करते हैं, शुरू, दोस्तों, YouTube की यह तीन setting के लिए, आपको सबसे पहले YouTube के application को open कर लेना है, उसके बाद यहां पर icon पर click करना है, icon पर click करने के बाद आपको यहां पर setting setting वाले option पर जाना है, उसके बाद पहला जो मिलता है setting caption, caption पर आपको click करना है, उसके बाद इसको on कर देना है, आप मैं बतातों से होता क्या है, दोस्तों, बहुत सारे YouTube में ऐसे video होते हैं, जो English में होते हैं, और भी किसी language में होते हैं, जो मुझे language नहीं पता होता है, मुझ उसके लिए दोस्तों एक जो की condition है, अगर ओ वीडियो जो की caption clear, eligible है, enable है, तभी ओ जो की आप English को Hindi या Hindi को English में जो की आप वीडियोज को देख पाएंगे YouTube पे, तो दोस्तों यह थी पहली setting, अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी setting, दूसरी setting कर आप जनरल में जाना है, उस आप उस सर्च में हम होम पेज पे YouTube के application पे आने लगता है, अगर वही जो की application आप जो की अगर YouTube पे बच्चे को दे देते हैं, तो वो बार बार दीखेगा, तो वो दिक्कत होगी, उससे दूस्प्रभाब पढ़ेगा, तो आपको इसको on कर देना है, तो यह थी दोस्तों द लेटर, मतलब आप इसमें set कर सकते हैं, कि आपको पूरे दिन में कितने घंटे, कितने मिनट YouTube चलाने है, उतने घंटे चलाने के बाद, आपको एक notification मिल जागा, एक alarm मिल जागा YouTube application की तरफ से, कि आप इतना यूज कर चुके हैं, आप बत यूज करिए, आप पढ़ाई में रहान दिजिए, किसी और चीज में, तो दोसरी इस पकार इसको आप सेट कर सकते हैं, एक और सेटिंग में बता देता हूं, एक्ष्टर ये डार्क थीम का अपसन है, इससे क्या है कि आपके mobile application की जो बैगराउंड हो जाएगी, जिससे आपकी बैटरी और आपके आँख पर थैंक यू सो मच्छ